जिन महिलाओं को किचिन तक सीमित माना जाता था वह महिलाएं अब होंसलों की उडान भर रही हैं। होंसलों की उडान के साथ साथ यह महिलाएं अपने आप को समार रही हैं। बच्चों को साथ साथ अपने घर परिवार की जिम्मेदारी भी उठा रही हैं। एक महिला जो कि मा को देखकर हताहत हुई थीं आज वही महिला करोणों रुपे सालाना कमा रही है महिलाओं को आत्मनिर्भर बना रही हैं यह कहानी है पच्चिश वर्चीच अप पापनी खंडेलवाल की जिसने मा को हतास हुए देखा तो उसने मा को होसला दिया और होसले की उडान भरी आज यह महिलाएं सेक्ड़ों महिलाओं को ट्रेणिंग दे कर उनको होसले की उडान दे रही हैं मेरा नाम रेखा खंदिलवाल है और मैं आत्मिरफर लर्निंग स्कीम डारेक्टर हूँ आत्मिरफर लर्निंग एक ऐसी जगे है जहां पर महिलाओं को स्कूटी चराना सिखाया जाता है और इसकी स्टार्टिंग हमने 2017 में की थी मतहरा से और आज बढ़ते बढ़ते हिए 14 शहरों में पुछ चुका है आगरा मतहरा जैपो जोड़को लखनु एक्चुली यूपी राजिस्तान और डेली एंसियर हम पूरा लगभग पूरा कवर करते हैं और अभी तक 20,000 से ज्यादा माईलाओं को हम स्कूर्टी चराना चेखा चुके हैं हमारे साथ 200 से ज्यादा लगटिया है जो काम कर रही है जो अर्निंग है जिनको हमने व्यापा बिजनिस दिया हुआ है जो हमारे साथ अर्निंग करती है एक्चुली यह स्टोरी मेरी अपनी है मुझे स्कूर्टी चलाना सीखना था मैंने बहुत सफर किया घर पर भी सिखाने की कोशिश करी लेकिन साथे चलानी नहीं आती थी वो ले जाते थे मुझे डेली बत नहीं सीख पाई फिर हो गया ताइम में कलता गया नहीं सीख राड़ो कर दो हूँ जाता था ता प्वाइननली मैंने अब स्ट्रगल के बाद मैंने स्कूर्टी चलाना सीख लिया सीखने के बाद मेरा फिलिंग सीना वह बहुत ही जाड़ा बज़ा इसर लगता था कि जैसे लिआन कर छाह मैं स्कूर्टी पर होती आ हूँ तो उसी को देखते हुए पेरी बेटी का पापनी वहां पे पूने में BBA कर रही थी जब उसका कोस कम्पीट हुआ तो उसके बाद उसका यह था कि मा क्या आपको लगता है कि जैसे आपने स्कूली चराना सीखा तो और महिलाए भी सिंगना चाहती होंगी मैं नहीं का मुझे तो लगता है कि जैसे हर किसी को सीखनी है मतब एक आजादी मिलती है वो सब चीज़ बसे लगता कि हर किसी को सीखनी है तो यह काम करो अब अख़वार में डाल दो हमने अफ़ार में डाला ट्रेनर के लिए कि स्कूटी चलान से आज सिखाने के लिए हमें महिलाओं की ज़रुरत है बट हमारे पास इंक्वाइरी जाने लगी स्कूटी सीखने के लिए तो उसी दिन से ही बस आत्मरबस स्कूट हो गया हमारे चार्जिद एक्चुली काफी म जरीब तबके से होती हैं जो लोग स्कूटी चलाना तो है लेकिन बहुत पहले चलाया हुआ होता है कभी एक्सिदेंट के बाद चलाना बंद कर दिया शादी के बाद नहीं चलाई तो उनके लिए हम 5-day कोर्स रखते हैं और 10-day कोर्स होता है जिनको साहिके चलानी भी नही 65 साल तक की लेडिस को स्कूटी जलाना सिखाते हैं